Is 50 Overvalued? इस वीडियो को आज हम यहाँ पे आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने वाले हैं। ये जो टॉपिक है, एक रिसर्च रिपोर्ट आई थी मोतीलाल ओसवाल की तरफ से, तो वो रिसर्च रिपोर्ट में कुछ इंटरेस्टिंग डेटा मिला है, तो उसी डेटा को आज थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश हम यहाँ पे करेंगे। और इसमें एक स्क्रीन भी, एक स्क्रीन शेयर करूंगा मैं आप लोगों के साथ, तो जिसमें हर एक सेक्टर का Nifty50 में जो जो सेक्टर्स है वो सेक्टर्स का लास्ट पांच सालों में, that is F Y nineteen, that is pre Covid, F Y nineteen till F Y twenty four, ये फेज में, ये पांच साल में ये जो प्रॉफिट ग्रोथ कैसी रही है एंड विजा विज इस पर्टिकुलर सेक्टर का मार्केट कैपिटलाइजेशन ओवरऑल कैसे बढ़ा है, मतलब कि जो स्टॉक प्राइस राइज है या फिर वो सेक्टर की राइज है वो प्रॉफिट के साथ मैच हो रही है क्या, उसको थोड़ा सा यहाँ पे समझने की कोशिश हम यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों उससे पहले आप लोगों को फिर से एक बार याद दिला दूं, WORLDCUP ये Promo Code एक्टिव है, investyadnya dot in को विजिट कीजिए। 65% का highest ever discount is available for all you people on our research products, model portfolio, Stock-O-Meter Plus and Fund-O-Meter. तो तीन साल के सब्सक्रिप्शंस और कॉम्बो ऑफर्स में डिस्काउंट 70 टू 75% भी मिल सकता है। तो एक स्क्रीन शेयर करता हूं आप लोगों के साथ, I hope कि आप लोगों को ये स्क्रीन नजर आ रही है। तो ये जो नंबर्स है ये एफ वाई नाइनटीन और एफ वाई ट्वेंटी फोर के कंपैरिजन के नंबर्स है, और स्पेसिफिकली ग्रोथ को कंपेयर हम करेंगे, C A G R compound annual growth rate दोनों, मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी कि overall stock prices of this sector कैसे इंक्रीज हुए हैं। सो वो सो ऑटोमोबाइल सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो एफ वाई नाइनटीन से लेकर एफ वाई ट्वेंटी फोर तक इस सेक्टर में जो प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है वो 24% का है। कितना? 24%। डेफिनेटली टाटा मोटर्स जैसी कंपनी जो थोड़ा सा लॉस मेकिंग में थी वो एक प्रॉफिट मेकिंग में आ गई है, तो वो एक बहुत बड़ा रीजन है यहाँ पे कि ये सेक्टर का जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बहुत ही बढ़िया रहा है। इवन टू व्हीलर में भी काफी अच्छी ग्रोथ हमने देखी है रिसेंट पास्ट में, लास्ट दो तीन सालों के इसमें। So profit growth is 24%, maybe base effect भी इस पे प्ले आउट हुआ है। और अगर स्टॉक प्राइस या फिर ओवरऑल सेक्टर कैसे परफॉर्म किया है, मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ा है 22% से, तो ये profit growth and returns in line नजर आ रहे हैं। बीएफएसआई जिसमें banking, financial services, insurance sector ये सारे आते हैं, तो उसमें प्रॉफिट ग्रोथ is 36% और यहाँ पे बहुत ही जबरदस्त अंडर परफॉर्मेंस देखा गया है इन दी मार्केट कैपिटलाइजेशन, यानी कि रिटर्न्स के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम banking sector, financial services sector, insurance sector की बात करते हैं तो वहां पे स्टॉक्स नहीं चले, ये सेक्टर बहुत अंडर परफॉर्म किया है और ये सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है, मतलब 25 टू 30% का जो कंट्रीब्यूशन है वो इस सेक्टर से आता है ब्रॉडर इंडाइसेस में, तो ये अंडर परफॉर्म किया है। तो ये मतलब ये लास्ट में हम थोड़ा सा कंक्लूड करते वक्त इस पे बात करेंगे।
कैपिटल गुड्स सेक्टर में profit growth is hardly 9%, but stock prices have gone up by 22%. So definitely the rise is not in line with the profit growth. Cement sector की अगर हम बात करते हैं तो 14% का ही प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे हुआ है, बट विजा-विज, जो स्टॉक प्राइसेस बढ़े हैं या सेक्टर में ग्रोथ हुई है मार्केट कैपिटलाइजेशन में, that is 21%. So definitely ये ज्यादा हुआ है, प्रॉफिट ग्रोथ से ज्यादा हुआ है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा मतलब वैल्यूएशन में थोड़ा कॉशियस होना जरूरी है। कंज्यूमर सेक्टर की बात करते हैं सो 13% से ये ग्रो हुआ है प्रॉफिट और consumer stocks have gone up by 11%। तो I think FMCG एक बहुत बड़ा फैक्टर है यहाँ पे कि एक स्लगिशनेस रहा है। आ, बहुत सारे एफएमसीजी स्टॉक्स की अगर हम बात करते हैं तो लॉन्ग टर्म एवरेजेस से नीचे के लेवल पे ये ट्रेड होते हुए नजर आ रहे हैं। हेल्थ केयर की बात करते हैं तो 21% से का प्रॉफिट ग्रोथ है और सेक्टर ग्रो हुआ है 24% से, थोड़ा बहुत आउट, आउट परफॉर्मेंस यहाँ पे हुआ है to the profit growth. Logistics 15% का ही प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है और ये 30% ग्रो हुआ है, तो यहाँ पे थोड़ा सा कॉशियस होना जरूरी है। मेटल्स 8% का प्रॉफिट ग्रोथ है, स्टॉक प्राइसेस या फिर सेक्टर ग्रोथ है 20% का, तो यहाँ पे शायद ये भी हो सकता है कि उसके पहले के 5 साल बहुत ही स्लगिश थे, तो वो एक बेस इफेक्ट शायद यहाँ पे स्टॉक प्राइस में प्ले आउट होता हुआ नजर आ रहा है। ऑयल एंड गैस 13% से ग्रो हुआ है प्रॉफिट ग्रोथ और sector has gone up by 17%, but यहाँ पे थोड़ा सा मिसलीडिंग भी लगता है ये चीज because, uh, Reliance को भी थोड़ा सा इसी में, uh, माना जाता है एलोकेशन में। सो I think वहाँ, uh, मतलब एग्जैक्ट कंपैरिजन नहीं है वो, तो बाकी रीजन भी है रिलायंस के स्टॉक चलने में। रिटेल सेक्टर की अगर हम बात करते हैं तो 20% का प्रॉफिट ग्रोथ है and market capitalisation growth is 27%, तो यहाँ पे थोड़ा सा आउट परफॉर्मेंस ज्यादा लग रहा है। टेक्नोलॉजी 7% का ही प्रॉफिट ग्रोथ है, 15% का, अ, मार्केट कैपिटलाइजेशन का ग्रोथ है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली, अ, अगर हम बात करते हैं तो, अ, मतलब जितना प्रॉफिट में ग्रोथ नहीं हुआ है उससे ज्यादा, अ, स्टॉक प्राइसेस ऊपर गए हैं। दो lot of people are still, uh, having discussions की, uh, क्या अभी भी ये सेक्टर मतलब लॉन्ग टर्म एवरेजेस के थोड़ा सा नजदीक है, but profits are not supporting, uh, the rise. Telecom sector की अगर हम बात करते हैं तो पहले तो कोई, uh, मतलब निगेटिव में ही था, तो निगेटिव से पॉजिटिव आया है और एक कंपनी है वो, uh, तो, uh, मतलब, uh, ज्यादा वहाँ पे कुछ चेंजेस ऐसा नजर नहीं आते हैं overall sector point of view से अगर हम बात करते हैं। एक तो वोडाफोन भी है, उसमें प्रॉफिट में अगर हम, अ, बात करेंगे तो, तो यहाँ, अ, स्टॉक प्राइसेस मतलब स्पेसिफिकली भारती एयरटेल की जिस तरीके से स्टॉक प्राइस बढ़ी है तो सीएजीआर बहुत ही जबरदस्त दिख रहा है। यूटिलिटीज 9% का प्रॉफिट ग्रोथ है, 20% का, अ, मार्केट कैपिटलाइजेशन ग्रोथ है, तो डेफिनेटली ये ज्यादा लग रहा है। और अदर सेक्टर्स में 34% का प्रॉफिट ग्रोथ है एंड 86% का यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन ग्रोथ है, तो यहाँ पे बहुत सारे नए एडिशंस भी, अ, सेक्टर में जब होते हैं तो उसका एक एंगल हो सकता है। सो ओवरऑल अगर हम देखते हैं निफ्टी 50 का प्रॉफिट ग्रोथ is 18% से बढ़ा है एफ आई नाइनटीन टू 24 और मार्केट कैपिटलाइजेशन का ग्रोथ भी 18% का ही रहा है। सो, मतलब अगर जो एक बहुत बड़ा सेक्टर है, मतलब वही कंक्लूजन की जो बात कर रहे थे हम, सो बीएफएसआई जैसा सेक्टर जो सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है towards profit also and towards the market capitalization also. तो उसमें प्रॉफिट ग्रोथ बहुत बढ़िया है, बट मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ा नहीं है। And that's why whenever we are listening to institutional investors, fund managers जब आते हैं तो they are very much comfortable with the banking sector, specifically private banking space, जो वैल्यूएशन पर्सपेक्टिव से उन्हें काफी अट्रैक्टिव नजर आता है। बट इंस्टीट्यूशनल investors में फॉरेन इंस्टीट्यूशनल investors भी आते हैं जिन्होंने इस सेक्टर में अच्छा खासा सेलिंग किया है। सो प्रॉफिट बढ़ रहे थे बट सेलिंग भी बढ़ रही थी, that's why stocks have not performed. तो यहाँ ओवरऑल, अ, थोड़ा सा, अ, एक सेक्टर की वजह से profit growth and market capitalization growth rationalise होती हुई दिख रही है। मतलब सबसे बड़ा सेक्टर जो प्रॉफिट में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है बट मार्केट कैपिटलाइजेशन ग्रोथ में उसने कंट्रीब्यूट नहीं किया है, ये वो रीजन है जिसकी वजह से Nifty50 थोड़ा सा फेयरली वैल्यूड लगता है। तो थोड़ा मगर अगर आप सेक्टर स्पेसिफिक कॉल्स लेते हो तो उसमें कॉशियस होना जरूरी है। सो, आशा करता हूं दोस्तों कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। एंड फिर से एक बार याद दिला दूं, WORLDCUP ये Promo Code एक्टिव है investyadnya डॉट इन पे। Highest ever discount of 65% is available on our research products, model portfolios, Stock-O-Meter Plus and Fund-O-Meter. आशा करूंगा आप investyadnya डॉट इन को जरूर विजिट करोगे। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।